साथियों, यूनिवर्सिटी सिर्फ उच्च शिक्षा का केंद्र भर नहीं होती, ये ऊंचे लक्ष्यों, ऊंचे संकल्पों को साधने की शक्ति को हासिल करने का भी एक बहुत बड़ा पावर हाउस होता है, एक बहुत बड़ी ऊर्जा भूमि होती है, प्रेरणा भूमि होती है। यह हमारे कैरेक्टर के निर्माण का, हमारे भीतर की ताकत को जगाने की प्रेरणा स्थली भी है। यूनिवर्सिटी के शिक्षक साल दर साल अपने स्टूडेंट्स के इंटेलेक्चुअल, एकेडमिक और फिजिकल डेवलपमेंट को निखारते हैं, छात्रों का सामर्थ्य बढ़ाते हैं। छात्र अपने सामर्थ्य को पहचाने, इसमें भी आप शिक्षकों की बड़ी भूमिका होती है। लेकिन साथियों, लंबे समय तक हमारे यहां समस्या ये रही है कि हम अपने सामर्थ्य का पूरा उपयोग ही नहीं करते। यही समस्या पहले हमारी गवर्नेंस में, सरकारी तौर तरीकों में भी थी। जब सामर्थ्य का सही उपयोग न हो तो क्या नतीजा होता है, मैं आज आपके बीच में उसका एक उदाहरण हूं, उदाहरण देना चाहता हूं। और यहां यूपी में वो ज्यादा ज्यादा सूटेबल है। आपके बहुत Lucknow से जो बहुत दूर नहीं है, Raebareli. Raebareli का rail coach factory बरसों पहले वहां निवेश हुआ, संसाधन लगे, मशीनें लगी, बड़ी-बड़ी घोषणाएं हुई, rail coach बनाएंगे, लेकिन अनेक सालों तक वहां सिर्फ डेंटिंग पेंटिंग का काम होता रहा। कपूरथला से डिब्बे बनकर आते थे और यहां उसको थोड़ा लीपा पोती, रंग रोगान करना, कुछ चीजें इधर उधर डाल देना, बस यही होता था। जिस फैक्ट्री में रेल के डिब्बे बनने का सामर्थ्य था, उसमें पूरी क्षमता से काम कभी नहीं हुआ।
साल 2014 के बाद हमने सोच बदली, तौर तरीका बदला। परिणाम ये हुआ कि कुछ महीने में ही यहां से पहला कोच बनकर के तैयार हुआ और आज हर साल सैकड़ों डिब्बे यहां से निकल रहे हैं। सामर्थ्य का सही इस्तेमाल कैसे होता है वो आपके बगल में ही है और दुनिया आज इस बात को देख रही है। और यूपी को तो इस बात पर गर्व होगा कि अब से कुछ समय बाद दुनिया की सबसे बड़ी, आपको गर्व होगा साथियों, दुनिया की सबसे बड़ी rail coach factory, अगर उसके नाम की चर्चा होगी तो वो चर्चा Raebareli के rail coach factory की होगी।